हे गाइस, मेरा नाम है शिवम और आप लोग देख रहे हो फिर से टेक SHAKYA के यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में मैं आप लोग बताने वाला हूं कि कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं yellow number plates, वो भी कुछ सिंपल सी स्टेप्स में। पूरा प्रोसेस है यहाँ पे स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक, कैसे आपको पेमेंट करना है, कैसे आपको अपॉइंटमेंट बुक करनी है और कैसे आपको उसको लेने जाना है नंबर प्लेट्स को, पूरा प्रोसेस है। तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियोस जो भी आए वो आपको समय से मिलती जाए। तो चलिए हमारी स्क्रीन की तरफ चलते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको विजिट करनी है वेबसाइट जिसकी लिंक है S I A M dot in, S I A M dot in, जिसका फुल फॉर्म है society of Indian automobiles manufacturers. यहाँ पे आपको सबसे पहले क्लिक करना है book H S R P high security number plate, जो भी है इसका फुल फॉर्म रहता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने लिख के आ जाएगा H S R P registration form, जहाँ पे आपको कैंडिडेट जो अप्लाई कर रहा है नंबर प्लेट के लिए उसका नाम, उसकी ईमेल आईडी, उसका स्टेट, व्हीकल नंबर कंपलसरी नहीं है, बस ये स्टार्टिंग लॉगिन मतलब जो क्रेडेंशियल्स हैं उसके लिए है। यहाँ से आपकी प्लेट बुक नहीं होगी, ये, ये सिर्फ पोर्टल को लॉगिन करने के लिए है। उसके बाद कैंडिडेट का मोबाइल नंबर, उसके बाद उसका स्टेट जहाँ वो विजिट मतलब रहता है, फिर I agree और फिर सबमिट पे क्लिक कर देना है। फिर जैसे ही सबमिट पे क्लिक करते हैं, डिटेल भरने के बाद यहाँ पे नाम भर दिया, यहाँ पे ईमेल आईडी, सब कुछ डिटेल डालने के बाद फिर नेक्स्ट सबमिट पे क्लिक किया और फिर यहाँ पे हमें please select your vehicle brand for booking H S R P. तो यहाँ पे स्टेट मेरा ऑलरेडी सेलेक्ट है यूपी, और मैंने डिस्ट्रिक्ट अपना सेलेक्ट किया औरैया, और हमारी जो गाड़ी है वो एक कॉमर्शियल व्हीकल है, तो मैंने यहाँ पे bus truck other commercial vehicle पे सेलेक्ट किया। और फिर हमें यहाँ पे मेक सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है कि किस कंपनी की है वो, तो फिर मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया अपना टाटा मोटर्स लिमिटेड, और क्योंकि टाटा की गाड़ी है विंगर। फिर दोबारा से जब मैंने उस पर क्लिक किया तो यहाँ पे दोबारा से सेलेक्ट करने के लिए बोला सेलेक्ट मेक, तो यहाँ पे टाटा का मेरा कॉमर्शियल व्हीकल है तो मैंने टाटा कॉमर्शियल व्हीकल सेलेक्ट किया। Passenger vehicle commercial vehicle approximately same ही होती है, सारे पैसेंजर व्हीकल एक प्रकार से कॉमर्शियल व्हीकल में आ जाते हैं। तो मैंने, मुझे पता था मेरा कॉमर्शियल व्हीकल ही है, तो मैंने फिर ऑलरेडी डायरेक्ट सेलेक्ट कर दिया। यहाँ पे डिटेल मेरी ऑलरेडी आ रही थी, Tata Motors UP state state आ रहा था। यहाँ पे वो जगह सेलेक्ट करनी है जहाँ पे आपको अपनी प्लेट लगवानी है, जिस जगह पे। तो ये मेरा लोकल में यहाँ पे शो नहीं हो रहा था, आगरा शो कर रहा तो मैंने आगरा सेलेक्ट किया। और आगरा में एक ही डीलर था जहाँ पे H R H S R P plate लग सकती थी, वो था अशोक ऑटो सेल्स, तो मैंने ये सेलेक्ट कर दिया। और फिर यहाँ पे आपको नीचे डिटेल भरनी है, तो सबसे पहले यहाँ पे आपको गाड़ी का नंबर भरना है, ऑनर का नेम भरना है, एड्रेस भरना है, एड्रेस और थोड़ी डिटेल भर देनी है, सिटी और यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट कर देना है। ये सब डिटेलें आपको भर देनी है। जिस पे स्टार बना है वो कंपलसरी होती है। सारी डिटेल भर देने के बाद जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है। यहाँ पे एक हमारे पास ओटीपी आएगी। ओटीपी डालने के बाद फोर डिजिट ओटीपी होती है, वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। और उसके बाद फिर यहाँ पे आपको व्हीकल का इन्फॉर्मेशन अब मांगा गया है। यहाँ पे देखिए व्हीकल इन्फॉर्मेशन पहले से हमारी क्या आ रही है कि कॉमर्शियल व्हीकल है, गाड़ी का नंबर आ रहा है, वो जगह है, और यहाँ पे हमें उसका चेचिस नंबर और इंजन नंबर दोनों ही फुल डिटेल डालनी है। पूरा जो होता है पूरा वो डालना है, लास्ट के फाइव डिजिट से काम नहीं चलने वाला। यहाँ पे पूरी डिटेल डालने के बाद फिर हमें नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक किया, हमारी H S R P information आ रही है कि हमारी गाड़ी डीजल है, कॉमर्शियल है, यूरो थ्री है, इमिशन नॉर्म, कब रजिस्ट्रेशन हुआ। अभी कोई कॉस्ट नहीं आ रही क्योंकि मैंने अभी तक इसकी क्लास सेलेक्ट नहीं की किस तरीके की मुझे प्लेट्स लगवानी है। फिर यहाँ पे आ, हमें यहाँ पे क्लास सेलेक्ट करनी है। क्लास में अलग अलग तरीके की क्लासेस रहती हैं। हाँ, यहाँ पे देखिए अलग अलग तरीके की क्लासेस रहती हैं जिसमें आ, एक H P V, H P V ये सारी एच पी वी मोड में है, type one, type three and type two, अलग अलग तरीके की प्लेट लगती है। इन पे जब आप अलग अलग क्लिक करेंगे तो आपको अलग अलग डिटेल शो होगी। बट मुझे जो लगानी थी वो मुझे लंबी वाली प्लेट लगवानी थी, ये वाली, तो मैंने ये ऑलरेडी सेलेक्ट कर दी जो कि हमारी थी टाइप वन। ये सेलेक्ट करने के बाद मुझे यहाँ पे कॉस्ट दिखी six three seven point two और फिर मैंने नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। यहाँ पे आपका आर टी ओ भी सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे अमाउंट अमाउंट आ रहा था, यहाँ पे हमें डेट सेलेक्ट करनी थी तो डेट सेलेक्ट की हमने, यही मेरी नेक्स्ट डेट थी। I agree पे क्लिक किया और मैंने मेक पेमेंट पे क्लिक कर दिया। उसके बाद यहाँ पे debit card, credit card, net banking, wallet, UPI, Ola money, इन सबसे आप पे कर सकते हो। तो फिर मैं पे करने वाला हूँ यूपीआई से। यूपीआई भी सेलेक्ट किया, पे six four zero two zero, इसमें कुछ चार्जेस लग गए, प्लेटफॉर्म चार्ज ईटीसी, और ये टोटल हो गया सिक्स फोर्टी रुपीज़। उसके बाद ये क्यू आर कोड आया, इसको आपको फ़ोन पे, गूगल पे से स्कैन करके जैसे ही पेमेंट करते हैं ये लिख के आता है। उसके बाद हमारा पेमेंट सक्सेसफुल हो जाता है। पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद आपको ये एक रिसिप्ट दी जाती है जिससे लेके आपको जाना है डीलर के पास, तभी आपकी फिटमेंट होगी। जैसे इस डाउनलोड पे क्लिक करते हैं, इस तरीके की आपको एक स्लिप मिलती है जहाँ पे आपकी शिपमेंट डिटेल्स रहती हैं और इसमें साफ-साफ बताया जाता है कोई भी आपको please reconfirm your appointment with dealer at the this number. उन्होंने नंबर नंबर दिया है, ये नंबर उनको बताना है, कंफर्म कर लेना है कि आपकी प्लेट्स आ चुकी है या किसी कारणवश अभी तक नहीं आई है। ये नहीं अट्ठाईस तारीख की है, मूड उठाया पहुंच गए लगवाने अट्ठाईस को। एक बार कंफर्म कर लो, उनका नंबर नंबर भी दिया जाता है यहाँ पे।
बात करके डीलर से कंफर्म कर सकते हो। तो इसी तरीके से इतनी आसान स्टेप्स पे आप yellow number plate ऑर्डर कर सकते हैं। Thank you so much यहाँ तक वीडियो देखने के लिए, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ऐसी बढ़िया बढ़िया वीडियो आपको मिलती रहेंगी टाइम टू टाइम।